इस Lockdown ने सबकी ज़िंदगी बदहाल कर दी है। काफ़ी सारे लोग हैं जो बेरोज़गार हो गए हैं, जिनके पास काम नहीं है, कोई आमदनी नहीं है और ज़िंदगी की ज़रूरतें वैसे ही मुंह फैलाए खड़ी हैं। बॉलीवुड के कई कलाकार ऐसे हैं जो हमारे मनोरंजन, बॉलीवुड टेलीविज़न के कलाकार जो हमारा मनोरंजन करते आए हैं, बहुत सारी फिल्मों में बड़े सितारों के साथ काम कर चुके हैं, लेकिन आज कोई फल बेच रहा है, कोई सब्जी बेच रहा है, कोई watchman की नौकरी करना चाहती है एक महिला। यही नहीं आ, किराया देने के लिए पैसा नहीं है, बिजली का बिल देने के लिए पैसा नहीं है। कुछ लोगों से बात की गई है और उन लोगों ने क्या कहा है वो कहानियाँ सुनकर आपका दिल दहल जाएगा। तो शूटिंग बंद होने की वजह से लाखों आर्टिस्ट हैं जो भुखमरी की कगार पर हैं। वो आर्टिस्ट बजाय काम के, मदद के बजाय काम मांग रहे हैं। किसी ने तीन महीने का रेंट नहीं दिया। मैं कहानी आपको सीधे सुनाती हूँ। शूटिंग्स बंद है मुंबई में और ये लिमिट कर दी कि भैया इतने ही लोग, पचास लोग ही शूट कर सकते हैं, तो उससे बहुत कुछ लिमिट हो गया। क्रू है और मेन मेन आर्टिस्ट जो है उन्हीं को काम मिल रहा है। वैसे में ये आ, मैं आपको दिखाती हूँ सबसे पहले ये जो है भावना, ये उनकी तस्वीर है, आप उनकी तस्वीर देखिए। काफ़ी सारी फिल्मों में आ चुकी है, तीस मार खान में, केदारनाथ में, सुशांत सिंह राजपूत के साथ काम कर चुकी हैं। ये 200 फिल्में कर चुकी हैं। घर पर हैं, तीन महीने का किराया नहीं दे पाई, इनके पति की डेथ हो चुकी है, सिंगल मदर हैं, अपनी माँ के साथ रहती हैं, बिजली का बिल भरने के लिए पैसे नहीं हैं, किराया देने के लिए पैसे नहीं, watchman की नौकरी के लिए एप्लीकेशंस दी हैं, अब तक कहीं से कोई जवाब नहीं आया। यूनियन वालों ने कहा पैसे का जुगाड़ करेंगे, लेकिन अब तक कुछ नहीं हुआ है। मैं चाहती हूँ कि काम शुरू हो जाए, मदद क्या हो सके, फ़िलहाल बहुत मजबूर हूँ। भावना के बाद बात करेंगे अमजद की। अमजद फ़ोन पे बात करते ही रोने लगते हैं, कहते हैं पिछले दो साल से ईद पर अपने बच्चों के लिए कुछ नहीं कर पाया, घर दो महीने से घर पर बैठा हूँ, मेरा लास्ट काम एक एड शूट था। सरकार ने भी ये कह दिया कि जूनियर आर्टिस्ट को अवॉइड करो, पचास के हाथ शूट करो, पचास की जगह पाँच लोगों को सेट पर बुलाओ। अब आप बताइए वो पैंतालीस लोगों की रोज़ी रोटी का क्या होगा। आ, मैं रमज़ान के मौके पर मैं अपने दोस्त के फल के ठेले में उसके हाथ खड़े होकर कस्टमर को बुलाने का काम कर रहा हूँ। दिन के हिसाब से वो मुझे कुछ पैसे दे देता था, अब तो रमज़ान भी ख़त्म हो गया। अब शूटिंग खुले नहीं तो मेरे परिवार जो है भुखमरी से मर जाएगा। मेरे घर पर तीन बच्चे, बीवी, अम्मी अब्बू हैं, इतने लोगों का गुजर बसर मैं कैसे करूं? अपनी चौल का किराया तक नहीं दे पा रहा। बहुत दर्दनाक किस्सा है अमजद का, भावना का। महिला बाल एसोसिएशन, कलाकार एसोसिएशन की लक्ष्मी है, वो कहती हैं कि लास्ट टाइम प्रोड्यूसर्स और स्टार्स ने आगे बढ़कर हमारी मदद की थी, मगर इस बार उस तरह की मदद नहीं मिल रही। हम लोग घर पर बैठे हैं, मर्द फिर भी ऑटो चलाकर, भाजी बेचकर अपना गुजारा चला लेते हैं, लेकिन महिलाएं क्या करें।
मार्च महीने में काम की शुरुआत हुई थी। हम सभी जानते हैं मार्च थोड़ा सा ठीक था, काम की शुरुआत हुई थी, लेकिन हम उसे फिर बंद करवा दिया गया। हमारे यूनियन में ज़्यादातर महिलाएं सिंगल, विधवा, डिवोर्सी या सिंगल पेरेंट हैं। मैं खुद सिंगल मदर हूँ और खाने के लाले पड़ गए हैं। मैं रोज़ाना अपने बेटे के साथ भाई के घर खाना खाने जाती हूँ और कोई गुजारा नहीं, बस इसी इंतज़ार। बहुत दर्दनाक कहानियाँ हैं। अगर मैं बात करूँ federation of western India in cine employees की, तो बी एन तिवारी कहते हैं कि सरकार जल्द से जल्द उन्हें शूटिंग की परमिशन दे दे, किसी भी तरह पर शूटिंग शुरू हो। एक लाख वर्कर्स घर पर बेरोज़गार बैठे हैं, खाने तक को कुछ नहीं है, सुसाइड की नौबत आ सकती है। सरकार को इसकी परमिशन देना चाहिए। जो भी मदद के लिए आए मैं उनका एहसानमंद हूँ, लेकिन क्या हेल्प और भीख से मिली चीज़ों से ज़िंदगी चलेगी? तो ये एक बेहद दर्दनाक कहानी। हालांकि ये जूनियर आर्टिस्ट हैं, लेकिन ये जूनियर आर्टिस्ट ही वो लोग हैं जो फिल्मों में हमारे चेहरे पे बहुत सारे भाव लाने के लिए सक्षम होते हैं। सिर्फ स्टार के बलबूते पर फिल्म नहीं बनती, इनकी अहम भूमिका होती है और आजकल ये सब बेरोज़गार हैं। आप इस बारे में क्या सोचते हैं मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके। आपसे मुलाकात होगी यहीं पर अगले वीडियो में।